So AMD का नया लगते जिगर कल ही लाँच हुआ है and as per AMD आज के डेट का one of the best choice CPU है for gaming which is a Zen 4 based 7800X 3D processor Basically इस processor का main reason for being a top performer for gaming CPU is its cache ना ही core, architecture और ना ही पूजा, उपवास या तपस्या its 3DV cache only So 3DV cache में AMD ने बहुत जान लगाया है इसमें एक और खासियत ये है कि it comes with single CCD means single section type आप बोल सकते हैं जिसमें सारे 8 course मिलेंगे आपको इसमें latency में काफी कमी आती है single CCD की वज़े से सारे course different CCD में होने से internal communication या फिर shared cache की वज़े से latency काफी बढ़ जाता है but single CCD में सब एक साथ है तो latency काफी कम होता है इसमें single CCD को ही दिया गया है unlike old 7900X 3D जिसमें 2 CCD थे but एक को disable करके रखा गया था जिससे problem ये हुआ कि decision पूरा OS पे depend हो गया कि कि को choose किया जाए for processing purpose and OS always right नहीं हो सकता इसलिए इस समस्या का सबसे बढ़िया समधान मिला है हमें in the form of 7800X 3D इसमें दूसरे CCD को सीधे हटा ही दिया गया है and इसके साथ साथ आपको 3DV cache का भी साथ मिल रहा है so basically cache तो आपको पता ही होगा ये एक small amount of fastest memory type होता है जो processor को जड़त पढ़ने पाली data को RAM से छाप करके अपने पास रखता है क्योंकि processor का speed बहुत ज़्यादा होता है इसलिए cache को इस्तिमाल किया जाता है उसके लिए RAM से direct बात करने का मतलब Hollywood versus मेरे वीडियो के बराबर है so जितना ज़्यादा data cache में होगा उतना अच्छा and fast processing हो सकेगा बट क्योंकि cache का size आप एक limit तक ही set कर सकते हैं दूसरी बात processor का width fix होता है क्योंकि उसके basis पे ही दूसरे companies like आपके लिए coolers, fans या फिर बाकी चीज़े बनाती हैं so इसी problem को solve करने के लिए AMD ने अपने processor को किसी तरह से मंत्र मार करके and राकी सावन से training दिला करके पतला किया है जिससे cache को multiple layers में जोड़ा जा सके and एक दूसरे के उपर रख करके इन्होंने 3D cache का निर्मान किया है which is vertical cache इसका size बढ़ने से और ज्यादा data cache में समा सकता है and processor ज्यादा fast काम कर सकेगा with low latency so ये थोड़ा सा introduction type था 3D cache आपको समझाने के लिए अब processor की बात करें so ये आज भी 8 core 16 thread वाला 5 GHz max boost clock के साथ उत्पन AMD के गोद में सिम्टा 120W TDP के साथ आने वाला processor है अब चुकि AMD का claim के अनुसार ये अब तक का सबसे powerful gaming processor है इसलिए gaming benchmark की बात करनी तो बनती है so ये screenshot हमें मिला है from video cards website जहां AMD ने 21 games test किया है from different different उत्पत्ती और उत्पादन companies के द्वारा and ये benchmark है against Intel Core i9-3900 के processor so overall अगर आप गौर से देखेंगे तो इन 21 games में कई games ऐसे हैं जहां Intel is still doing well बट जहां AMD टॉप कर रहा है वहां difference is approximately 31% like in Horizon Zero Dawn game वैसे हर game में AMD ही John Wick नहीं बना हुआ है कुछ games में Intel को भी वरदान मिला है which is still good बट क्यूंकि ये AMD का presentation वाली चिठी का हिस्सा है तो हो सकता है उन्होंने बड़े ही चालाकी से शकुनी मामा के साथ कुछ वक्त बिता करके इस report को बनाया हो so इसकी सच्चाई पे शक करना बनता है and we must wait for Intel side as well या फिर कुछ भले benchmark की दुनिया जगमकाते सितारों का result आता है तो उस पर भी हम observation लेकर के result पे discuss कर सकते हैं बट फिलाल overall देखा जाए तो सिर्फ 6.9% का ही growth देखने को मिल रहा है from AMD side in 21 games जो की 1080p पे observe किया गया है still it's not bad because Intel का Core i9-3900K comes with 24 cores and 32 threads with max boost of up to 5.8 GHz and 36 MB of smart cache सिर्फ cache size ही AMD में 104 MB है L2 and L3 को मिला करके बाकी सब कम ही है Intel के comparison में इसके बावजूद Lisa Madam ने कुछ तो काली शक्तियों का साथ हाथ मिला करके ये उबलता हुआ टेकनोलोजी आपके घर तक पहुँचाया है so thanks to her and gaming में आपको पता ही है इसका असर आपको gaming में ही दिखेगा अगर आपका इस्तमाल कुछ अलग तरह की चीजों पे है तो इस processor को चुनते समय आप खोड़ा ध्यान दीजिएगा वैसे ये bunch mark जो 21 games का आपको दिखाया गया है वो 1080p पे ही किया गया है और मुझे नहीं लगता जो लोग इतना पैसा दे करके इतना powerful CPU लेंगे वो सिर्फ 1080p ही game खेलेंगे मेरे साबसे वो 4K भी try कर सकते हैं जिसका result फिलाल हमें नहीं पता है दूसरी बात power consumption for blender test भी बहुत कम है compare to 3900K like approximately 4 times जादा power consume कर रहा है 3900K जो कि बहुत जादा बड़ा difference है मेरे साब से chart is from gamer nexus youtube channel so thanks to them as well so ये point भी goes to AMD only इतना कम power supply में approximately same result देना बहुत बड़ी बात होती है so overall आप कह सकते हैं कि 7800X 3D अब तक का सबसे powerful gaming CPU बन सकता है marginally better than 3900K processor in gaming at 1080p फिलाल इस processor का price होगा सिर्फ $449 and इसका performance Intel के Brahmaster type CPU 3900 के साथ किया गया है जो कि फिलाल available है at a price of $569 so आज के लिए बस इतना ही आपका कुछ और कहना या मानना है तो हमें comment section में जरू मिले वहाँ हम मिलकर के बात कर सकते हैं hope you like the video and thanks for watching